फोर्थ क्वेश्चन देखिए। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा थ्री वाई माइनस एट और मल्टीप्लाई करनी है फाइव वाई माइनस वन से। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, थ्री वाई को लिखोगे ऐसे ही, और ये वाला जो ब्रैकेट है वो जस्ट इसके बराबर में। अब क्या करना है आपको, माइनस का एट लिखना है यहां, और ये वाला ब्रैकेट जस्ट इसके बराबर। ठीक है, अब आगे समझिए, इसकी मल्टीप्लाई इससे भी करनी है और इससे भी। तो पहले हम इसकी मल्टीप्लाई इससे करते हैं, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, और y की मल्टीप्लाई जब y से करोगे तो y की पावर टू। थ्री वाई की जब माइनस वन से करोगे तो थ्री वन जा माइनस का थ्री और y एज इट इज आ जाएगा। इसके बाद माइनस एट की फाइव से करोगे तो एट फाइव जा फोर्टी और y एज इट इज. और माइनस एट की जब माइनस वन से करोगे तो प्लस का आएगा एट। इसके बाद देखिए fifteen y square as it is, क्योंकि वाई स्क्वायर आगे कहीं है नहीं। इन दोनों को अब सॉल्व करना है क्योंकि सेम वेरिएबल है, तो ये सॉल्व हो जाएंगे। तो ये माइनस और ये माइनस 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 प्लस, तो ऐड करना है इनको। तो फोर और फोर्टी कितना हुआ, फोर्टी थ्री है ना, फोर्टी थ्री वाई। लेकिन सिंबल उसका आता है जो बड़ा है, तो बताओ थ्री बड़ा है या फोर्टी? तो आप कहोगे फोर्टी बड़ा है, फोर्टी के आगे सिंबल किसका है, माइनस का, इसलिए माइनस का और प्लस का एट। यही हमारा क्या है आंसर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर।